हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास सिक्स की ज्योग्राफी का chapter number two globe, latitude and longitude को डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो के थ्रू आप समझ पाएंगे कि GLOBE किसे कहा जाता है, लैटिट्यूड का मतलब क्या होता है और इंपॉर्टेंट parallel latitudes कौन-कौन से होते हैं। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपना chapter. In the previous chapter you have read that our planet Earth is not a sphere. हमने पिछले चैप्टर में बात की थी कि अर्थ का शेप स्फीयर की तरह नहीं होता। एक बार हम कंपेयर करके देखते हैं, ठीक है। एक तरफ तो ये अर्थ है और दूसरी तरफ ये ज्योमेट्रिकल फिगर स्फीयर है। दिखने में बिल्कुल सेम है, लेकिन हमने अभी बात की है कि earth is not a sphere. उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि ऐसा क्यों है। It is slightly flatten at the north and the south pole and bulge in the middle. अब हमने जो लाइन पढ़ी है इसका मतलब क्या हुआ? देखिए बच्चों, हमने अभी बात की है कि ये जो नॉर्थ पोल है, मैं इसको एन पी लिखूँ समझ में आ जाएगा, और ये क्या है साउथ पोल, इसको हम लिखते हैं एस पी, ठीक है। हमने अभी बात की है कि ये जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे क्या है, एक तरह से फ्लैट है, ठीक है। फ्लैट मतलब थोड़ी सी यहाँ पे चपटी है, और मिडल में क्या है, ये बल्ज है। बल्ज का मतलब क्या होता है कि यहाँ से क्या है, थोड़ी सी उभरी हुई है। हमने अभी स्फीयर की बात की थी कि स्फीयर जो है वो पूरी तरह से एक ग्राउंड शेप होता है, लेकिन अर्थ कैसी है, ऊपर से फ्लैट है और बीच में से उभरी हुई है। इसलिए हम कहते हैं कि हमारी अर्थ का शेप स्फीयर की तरह नहीं है। Can you imagine how it looks? You may look at a globe carefully in your classroom to get an idea. तो क्या हम इमेजिन कर सकते हैं कि हमारी अर्थ दिखने में कैसी होती है? तो इसका आइडिया हमको लगेगा GLOBE से, क्योंकि globe is the true model और miniature form of the earth. अब मिनिएचर क्या होता है, मॉडल क्या होता है, उसको अंडरस्टैंड करते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने ताजमहल देखा है क्या? देखो, मैंने तो अभी तक ताजमहल नहीं देखा है, तो हो सकता है कि आप में से बहुत लोगों ने ताजमहल को देखा हो। तो ये तो क्या हो गई, ताजमहल की फ़ोटो हो गई। तो हमको प्रॉपर तरीके से समझ में नहीं आ रहा कि इसके पीछे क्या है और पूरी तरीके से इसकी डिटेल हमको समझ में नहीं आती है। लेकिन अगर हम ताजमहल का मॉडल देखें, ये क्या है, ताजमहल का मिनिएचर है, उसका मॉडल है। मॉडल देख के हमको चीज़ों का आइडिया लग जाता है कि किसी भी जो असली में जो चीज़ है वो किस देखने में किस तरीके से, क्योंकि जो लोकेशंस होती हैं, जो चीज़ें होती हैं, वो एज इट इज़ मॉडल में दिखाई जाती है। तो उसी तरीके से जो अर्थ है, अर्थ का मिनिएचर, अर्थ का मॉडल क्या कहलाता है, GLOBE कहलाता है। क्लियर बच्चों? सारे के सारे GLOBE भी सेम नहीं होते हैं, उनकी अलग टाइप होती है, उनकी अलग साइज़ होती है, ठीक है। जैसे कुछ बहुत बड़े होते हैं तो बड़े होने के कारण हम उनको ईजिली कैरी नहीं कर सकते, उनको सिर्फ हम एक जगह रख सकते हैं। कुछ ऐसे GLOBE होते हैं जो कि पॉकेट साइज़ के होते हैं, जिनको हम अपने पॉकेट में डाल के ईजिली कैरी कर सकते हैं। कुछ होते हैं बलून टाइप के, जिनके अंदर हमको जब ज़रूरत पड़ी उसके अंदर हवा भरी, काम खत्म, उसके अंदर हवा निकाली और ईजिली उसको कैरी कर सकते हैं। अब मेन बात आती है कि the globe is not fix. Globe अपनी जगह फिक्स नहीं होता, वो मूव करता रहता है। अब आप देख सकते हैं ये GLOBE है और ये अपनी जगह फिक्स नहीं है, ये मूव कर रहा है, ठीक है।
On the globe countries, continent and ocean are shown in their correct size. इस पूरे पैराग्राफ की सबसे इंपॉर्टेंट लाइन ये है कि on the globe countries, continent and ocean are shown in their correct size. इसका मतलब क्या हुआ कि जिस तरीके से कंट्रीज, कॉन्टिनेंट, ओशन हमारे अर्थ के ऊपर होते हैं, उसी तरह से इसको ग्लोब के ऊपर रिप्रेजेंट किया जाता है। इनकी साइज़ को छोटा बड़ा नहीं किया जाता। एग्जाम्पल लेते हैं हम, जैसे कि हमारा इंडिया है, इंडिया से छोटा नेपाल है, ठीक है। अब जब हम इंडिया को और नेपाल को ग्लोब के ऊपर बनाएंगे तो हम नेपाल को बड़ा नहीं कर सकते और इंडिया को छोटा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जो इनकी एक्चुअल साइज़ है उसी के हिसाब से हमको ग्लोब के ऊपर इनको बनाना होता है। क्यों? क्योंकि जो ग्लोब है वो क्या है, अर्थ का ट्रू मॉडल है। अगर हमने बड़ा छोटा किया तो फिर वो मॉडल तो किसी काम का नहीं रहेगा। इसलिए जो एक्चुअल लोकेशन होती है, जो एक्चुअल साइज होती है, वही की वही ग्लोब के ऊपर बनाई जाती है। It is difficult to describe the location of a point on a sphere like the Earth. Now the question arises as to how to locate a place on it. We need certain points of reference and lines to find out the location of places. तो अब यहाँ पे बात शुरू होती है कि अर्थ के ऊपर हम किसी भी जगह को लोकेट कैसे करेंगे, क्योंकि हमको तो कुछ पता ही नहीं है कि कौन सा नॉर्थ है, कौन सा साउथ है, कौन सा ईस्ट है, कौन सा वेस्ट है, क्योंकि ये तो पूरी तरह से गोल है, हम कहाँ पे लोकेट करेंगे। तो बच्चों इसी के लिए हमको कुछ रेफरेंस पॉइंट्स की ज़रूरत होती है, कुछ हमको रेफरेंस लाइंस की ज़रूरत होती है। तो ये जो रेफरेंस लाइंस हैं हमारी लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, इसी के बारे में हम पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। इनकी हेल्प से हम अर्थ के ऊपर किसी भी जगह को लोकेट कर पाएंगे। You will notice that a needle is fixed through the globe in a tilted manner which is called its axis. तो आपके सामने एक नया वर्ड निकल के आया, एक्सिस। एक्सिस को अंडरस्टैंड करते हैं कि एक्सिस का मतलब क्या होता है। Axis is an imaginary straight line that extended from the north pole to the south pole. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि एक्सिस एक इमेजिनरी स्ट्रेट लाइन है। स्ट्रेट लाइन मतलब अब आपके सामने ये अर्थ है, ये एक निडल जैसी एक स्ट्रेट लाइन है। हमने क्या बात की, ये एक इमेजिनरी लाइन है। इसका मतलब ये हुआ कि एक्चुअल में अर्थ पे ऐसी कोई लाइन नहीं होती है, ये हमारी इमेजिनेशन में है, हम इसको सोचते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एक एक्सिस क्या इमेजिनरी लाइन है जो कि नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक है। अब आप सोचोगे कि नॉर्थ पोल क्या होता है, साउथ पोल क्या होता है। देखिए बच्चों, आपको डायरेक्शन पता है, ये हमारा नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, ठीक है। हमारी अर्थ का जो सबसे नॉर्थ पॉइंट होता है वो कहलाता है नॉर्थ पोल, और हमारी अर्थ का जो सबसे साउथ पॉइंट होता है, सबसे साउथ, वो कहलाता है साउथ पोल। तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल को कनेक्ट करने वाली ये जो स्ट्रेट लाइन है उसको कहा जाता है एक्सिस, और ये एक इमेजिनरी लाइन होती है, ठीक है। सो आपको क्लियर हो चुका है कि एक्सिस एक ऐसी इमेजिनरी लाइन है जो कि स्ट्रेट लाइन है और नॉर्थ पोल को साउथ पोल से कनेक्ट कर रही है, और ये थोड़ी सी टिल्ट हो रखी है। टिल्ट का मतलब होता है थोड़ी सी झुकी हुई। अब आप देख सकते हैं कि ये जो लाइन है हल्की सी झुकी हुई है। The globe can be move around this needle from west to east just as the earth move. तो यहाँ पर हमको एक बात पता चली कि अर्थ की रोटेशन की डायरेक्शन क्या है, अर्थ किस तरीके से मूव करती है। हमने डायरेक्शन की बात की।
नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट। तो हमको ये पता चली कि अर्थ की जो डायरेक्शन है मूव करने की वो वेस्ट से ईस्ट है। क्लियर? ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, तो इस तरीके से अर्थ मूव करती है। But remember there is a major difference, the real earth has no such needle. तो हमने भी बात कर ली है कि असली में अर्थ पे ऐसी कोई नीडल नहीं होती है। It move around it axis which is an imaginary line. Another imaginary line running on the globe divide it into two equal part. This line is known as the equator. The northern half of the earth is known as the northern hemisphere and the southern half is known as the southern hemisphere. तो हम अंडरस्टैंड करते हैं कि हमने इस पूरे पैराग्राफ में क्या पढ़ा। हम बात करते हैं अभी यहाँ पे इक्वेटर की, जो कि क्या है, एक इमेजिनरी लाइन है। इक्वेटर क्या होती है बच्चों? इक्वेटर एक ऐसी इमेजिनरी लाइन है जो कि अर्थ को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है। हमने इक्वल क्यों बोला? क्योंकि जितना का जितना ऊपर वाला पार्ट है उतना का उतना नीचे वाला पार्ट है। ऊपर वाले पार्ट को हमने नॉर्दर्न हेमिस्फीयर बोल दिया और नीचे वाले पार्ट को हमने साउदर्न हेमिस्फीयर बोल दिया। अब आप समझो कि हेमिस्फीयर का मतलब क्या होता है। हमने अभी डिस्कस किया था कि अर्थ का शेप कैसा है, स्फीयर जैसा है। एग्जैक्ट स्फीयर तो नहीं है लेकिन स्फीयर जैसा है, ठीक है। अब मान लो ये एक स्फीयर है, अगर मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दूं, ठीक है, तो ये अलग बन जाएगा और ये अलग बन जाएगा। एक पार्ट ये हो जाएगा, दूसरा पार्ट ये हो जाएगा। जब हम स्फीयर को दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं तो आधा पार्ट क्या कहलाता है, आधा पार्ट कहलाता है हेमिस्फीयर, ठीक है। अब हम बात कर रहे थे कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, हमने डायरेक्शन की बात की थी कि ऊपर वाला पार्ट कौन सा होता है, नॉर्थ डायरेक्शन होती है, नीचे वाला डायरेक्शन कौन सी होती है, साउथ डायरेक्शन होती है। तो ऊपर वाला जो पार्ट है वो क्या है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, नीचे वाला पार्ट क्या है, साउदर्न हेमिस्फीयर। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि इक्वेटर क्या है, एक ऐसी लाइन है जो कि अर्थ को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है। ऊपर वाला पार्ट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, नीचे वाला part southern hemisphere. They are both equal half. Therefore, the equator is an imaginary circular line and is a very important reference point to locate places on the earth. All parallel circle from the equator up to the poles are called parallel of latitude. तो आपको समझ में आ चुका है कि इक्वेटर एक ऐसी इमेजिनरी सर्कुलर लाइन है, सर्कुलर मतलब कि इस तरह से गोल लाइन है जो कि किसी भी जगह की लोकेशन को लोकेट करने के लिए एक रेफरेंस पॉइंट होती है। All parallel circle from the equator up to the pole are called parallel of latitude. तो सबसे पहले हमको अंडरस्टैंड करना होगा कि लैटिट्यूड किसे कहा जाता है। बच्चों, लाइन को दो तरीके से ड्रॉ किया जाता है, एक होता है वर्टिकल मतलब सीधा, एक होता है हॉरिजॉन्टल मतलब टेढ़ा। तो आप देख सकते हैं फोटो के ऊपर ये हमारे क्या है, हॉरिजॉन्टल सर्कल है, ठीक है, सर्कल्स हैं जो कि क्या है, पैरेलल है। पैरेलल मतलब कि सबकी क्या है, इक्वल डिस्टेंस है, कोई भी सर्कल आपस में एक दूसरे के साथ में मिक्स नहीं हो रहा, आपस में एक दूसरे को कहीं पर भी नहीं काट रहा। इसका मतलब क्या हुआ कि latitudes are horizontal and imaginary lines running around parallelly and at equal distance. सबकी क्या डिस्टेंस इक्वल है, सब पैरेलल है, above and below the equator. Equator के ऊपर के साइड में भी है, ठीक है, और इक्वेटर के नीचे साइड में भी है। तो आपको समझ में आ चुका है इतनी छोटी सी बात कि latitudes are horizontal line, imaginary line जो कि पैरेलल होती है और इक्वल डिस्टेंस पे होती है, इक्वेटर के ऊपर भी होती है, इक्वेटर के नीचे भी होती हैं। यहाँ पर हमने क्या पढ़ा था, all parallel circle from the equator up to the pole are called parallels of latitude. ये हो गया हमारा इक्वेटर, ठीक है, जो कि हमारी अर्थ को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। ये हो गया नॉर्थ पोल और नीचे की साइड हो गया साउथ पोल। क्लियर। आगे क्या कह रहा है कि ऑल पैरेलल सर्कल, अब ये आपको नजर आ रहे हैं पैरेलल सर्कल, सर्कल्स हैं और ये क्या है आपस में पैरेलल हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि इक्वेटर से लेकर नॉर्थ पोल और साउथ पोल तक ये जो पैरेलल सर्कल्स हैं इनको क्या कहा जाता है, parallels of latitude. Latitudes are measured in degree. Latitude को डिग्री में मेजर किया जाता है। बच्चों एक एक चीज़ को समझते हुए चलना, तब आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी। The equator represent the zero degree. जैसे कि हम जानते हैं कि इक्वेटर क्या है, जीरो डिग्री रिप्रेजेंट करता है। Since the distance from the equator to either of the pole is one fourth of a circle round the earth, it will measure one fourth of 360 degree, that is 90 degree. अब ये पूरी लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करना, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे बात की गई है कि इक्वेटर से अगर हम ऊपर की तरफ जाते हैं, मतलब कि नॉर्थ पोल की तरफ जाते हैं, तो हमसे पूछी जा रही है कि इसकी डिस्टेंस कितनी होगी, बताओ मुझे। तो यहाँ पर हमको एक इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि जो इक्वेटर है, जो अर्थ है, उसका पूरा एक राउंड कितना होता है, 360 डिग्री का। अगर हमको इक्वेटर से नॉर्थ पोल की डिस्टेंस निकालनी है तो वो 360 डिग्री का वन फोर्थ होगा, और 360 डिग्री का वन फोर्थ कितना होता है, फटाफट से डिवाइड करो, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो ये हो गया हमारा 90 डिग्री। इसका मतलब क्या हुआ, इक्वेटर से अगर हम नॉर्थ की तरफ जाते हैं तो ये हमारा हो गया 90 डिग्री डिस्टेंस। अगर हमसे पूछा जाए कि इक्वेटर से साउथ पोल की डिस्टेंस कितनी है तो वो भी वन फोर्थ निकालना है, तो वो भी हो जाएगा हमारा 90 degree. Clear. 90 degree north latitude mark the north pole and 90 degree south latitude marks the south pole. इसका मतलब क्या हुआ, ये जो 90 डिग्री क्या है, लैटिट्यूड है, वो क्या कहलाएगा हमारा नॉर्थ पोल, और 90 डिग्री लैटिट्यूड नीचे वाला क्या कहलाएगा, south pole. As such, all parallel north of equator are called north latitude. Similarly, all parallel south of the equator are called south latitude. तो ये हमारी हो गई नॉर्थ डायरेक्शन और ये हो गई हमारी साउथ डायरेक्शन, ठीक है। तो अभी हमने क्या पढ़ा कि जो ये पैरेलल्स हैं, नॉर्थ वाले पैरेलल्स क्या कहलाएंगे, नॉर्थ लैटिट्यूड, और जो साउथ वाले जो पैरेलल्स हैं वो क्या कहलाएंगे, south latitudes. The value of each latitude is therefore followed by either the word north or south. Generally, this is indicated by the letter N or S. तो नॉर्थ वाले को एन कहा जाएगा और साउथ लैटिट्यूड को एस से इंडिकेट किया जाएगा। For example, both Chandrapur in Maharashtra and Belo Horizonte in Brazil, जो कि साउथ अमेरिका में है, are located on parallels of about 20 degree latitude. दोनों की लोकेशन क्या है, 20 degree latitude, but the former is 20 degree north of the equator.
फॉर्मर मतलब अगर हम बात करते हैं चंद्रपुर की तो इसकी लोकेशन क्या है, इक्वेटर से, ये इक्वेटर है, इसकी जो लोकेशन है वो 20 डिग्री नॉर्थ में, मतलब कि ऊपर की तरफ, ठीक है। And the latter is 20 degree south of it, मतलब ये इक्वेटर है 0 डिग्री, और, अ, जो ब्राज़ील के अंदर लोकेशन है बेलो हॉरिजॉन्टो की वो क्या है, 20 डिग्री साउथ नीचे की तरफ। Clear? We therefore say that Chandrapur is situated at 20 degree north latitude and Belo Horizonte is situated at 20 degree south latitude. ये आपको क्लियर हो गया कि ये नॉर्थ ऊपर वाला है और साउथ नीचे वाला है, ये हमेशा ध्यान रखना। We see in figure 2.2 that as we move away from the equator, the size of the parallels of latitude decreases. अभी हमने पढ़ा कि जैसे हम इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएंगे वो पैरेलल्स की जो ये जो पैरेलल्स latitudes हैं इनकी साइज में क्या आएगी, छोटे होते जाएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इनकी जो बीच की डिस्टेंस है ना वो तो इक्वल रहेगी, लेकिन जैसे जैसे हम पोल की तरफ जाएंगे, चाहे वो नॉर्थ पोल हो या फिर साउथ पोल हो, जैसे जैसे पोल की तरफ जाएंगे इन पैरेलल्स की साइज छोटी होती जाएगी। Clear? Important parallels of latitude. Beside the equator जो कि 0 डिग्री पे था, north pole 90 degree north, south pole 90 degree south, there are 4 important parallels of latitude. Tropic of Cancer जो कि कहाँ पर है, 23 and half degree north in the northern hemisphere. Tropic of Capricorn 23 and half degree south कहाँ पर है, साउदर्न हेमिस्फीयर में। Arctic Circle which is at 66 and half degree north of the equator, Antarctic Circle at 66 and half degree south of equator. इसको अंडरस्टैंड करते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अब आपके सामने ये एक इंपॉर्टेंट क्या था, लैटिट्यूड था, नॉर्थ पोल जो कि 90 डिग्री पे था और इंपॉर्टेंट साउथ पोल क्या था, 90 डिग्री पे। और हमने अभी डिस्कस किया था कि इक्वेटर कहाँ पर है, 0 डिग्री पे। अभी हमने डिस्कस किया कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एक इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड है जो कि 23 एंड पॉइंट फाइव लिखो या फिर इसको हम हाफ लिखें, इक्वल है, जो कि कहाँ पर है, नॉर्थ में। सेम डिस्टेंस पे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है जो कि कहाँ पर है, 23 एंड हाफ डिग्री साउथ में। ये हमको पता है कि इक्वेटर से ऊपर वाला क्या है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, इक्वेटर से नीचे वाला क्या है, साउदर्न हेमिस्फीयर। तो इक्वल डिस्टेंस पे ऊपर वाले में तो क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और नीचे वाले में क्या है, tropic of Capricorn. Same distance पे 66 एंड हाफ डिग्री, पॉइंट फाइव को हम हाफ कह सकते हैं, ठीक है। 66 एंड हाफ डिग्री पे क्या है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, आर्कटिक सर्कल, और 66 एंड हाफ डिग्री पे साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या है, एंटार्क्टिक सर्कल। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पैरेलल्स हैं हमारे लैटिट्यूड के। बच्चों आज के वीडियो में हमने GLOBE के बारे में डिस्कस किया, लैटिट्यूड किसे कहते हैं उसको अच्छे से एक्सप्लेन किया, पैरेलल लैटिट्यूड कौन-कौन से होते हैं इंपॉर्टेंट उनको डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ में। Till then take care, have a good day.